सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग क्लास नाइन की ज्योग्राफी में कक्षा में पेज नाइन और टेन को कवर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं तिलहन फ़सलों की खेती के बारे में यहाँ दिखाया गया है कि मैदान में कटाई के लिए तैयार मूंगफली, सूरजमुखी और सरसों। ये सबसे लास्ट में सरसों का फ़सल दिखाया गया है, बीच में सूरजमुखी है और इधर मूंगफली। गुजरात मूंगफली का प्रमुख उत्पादक राज्य है और इसके अतिरिक्त मूंगफली की खेती राजस्थान, आंध्र प्रदेश मूंगफली के अन्य उत, मुख्य उत्पादक राज्य हैं। अलसी और सरसों रबी की फ़सलें हैं। तिल उत्तरी भारत में खरीफ की फ़सल है और दक्षिण भारत में रबी की फ़सल के रूप में इसको उगाया जाता है। अरंडी खरीफ और रबी दोनों फ़सल में, दोनों ऋतुओं में ये बोया जाता है। ये सभी तिलहनी फ़सलें हैं। हमारे बिहार में भी इन सभी तिलहन फ़सलों की खेती की जाती है। तो तिलहन के रूप में इसका हम लोग सबसे ज़्यादा प्रयोग करते हैं, लेकिन हम लोग के यहाँ जो मूंगफली उपजाया जाता है, उससे बहुत अच्छे क्वालिटी के मूंगफली गुजरात, राजस्थान ये सब में क्षेत्रों में, आंध्र प्रदेश, इस, इन राज्यों में उगाया जाता है। इसका क्वालिटी जो होता है बहुत अच्छा होता है, लंबा टाइप का बड़ा बड़ा एकदम सॉलिड अच्छी क्वालिटी की मूंगफली उधर होती है। बिहार से अच्छी किस्म की मूंगफली। यहाँ चाय की खेती को दिखाया गया है। आगे हम लोग चाय की खेती के बारे में पढ़ेंगे। चाय की पत्तियों की चुनती, चाय की पत्तियों को चुनती हुई श्रमिक महिलाएँ। चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं। चलिए हम लोग चाय की खेती के बारे में पढ़ते हैं। चाय की खेती एक रोपण कृषि का उदाहरण है। वह एक, यह एक महत्वपूर्ण पेय पदार्थ की फ़सल है, जिसे शुरुआत में अंग्रेज़ भारत में लाए थे। लेकिन सबसे पहले चाय की शुरुआत जो हुई थी, चीन से हुई थी। आज अधिकतर चाय बागान के मालिक भारतीय हैं। चाय का पौधा उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु, ह्यूम और जीवाश्म युक्त गहरी मिट्टी तथा सुगम जल निकास वाले ढलवा क्षेत्रों में भली भांति उपजाया जाता है। चाय की झाड़ियों को उगाने के लिए वर्ष भर कौन वर्ष भर उष्ण, नम और पाला रहित जलवायु की आवश्यकता होती है। वर्ष भर समान रूप से होने वाली वर्षा की बौछारें इसकी कोमल पत्तियों के विकास में सहायक होती है। चाय एक श्रम सघन उद्योग है। इसके लिए प्रचुर मात्रा में सस्ता और कुशल श्रम, श्रमिक चाहिए। इसकी ताजगी बनाए रखने के लिए चाय की पत्तियों, पत्तियाँ बगान में ही संसाधित की जाती है। चाय के मुख्य उत्पादक क्षेत्रों में असम, पश्चिमी बंगाल, दार्जिलिंग और जलपाईगुड़ी ज़िले में की पहाड़ियों में, तमिलनाडु और केरल, कर्नाटक के भी कुछ हिस्से में चाय की खेती की जाती है। इसके अलावे हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, आंध्र प्रदेश और त्रिपुरा आदि राज्यों में भी चाय की खेती की जाती है। 2016 में भारत विश्व में चीन के बाद चाय उत्पादन में दूसरा स्थान था। चाय की खेती बिहार के भी एक दो ज़िले हैं जो वेस्ट बंगाल से बहुत करीब हैं, जैसे किशनगंज का कुछ क्षेत्र चाय की खेती वहाँ भी की जाती है। तो चाय की खेती एक रोपण कृषि के अंतर्गत की जाती है। एक ही फ़सल एक बहुत बड़े क्षेत्र में लगाए जाते हैं। इसमें बहुत अधिक श्रम की आवश्यकता होती है। इसके पत्ते एक सप्ताह में तोड़ लिए जाते हैं। एक सप्ताह के बाद मतलब हर सप्ताह में इनको तोड़ना पड़ता है चाय की पत्तियों को। इसको उगाने के लिए 24 डिग्री से सैंतीस डिग्री तक तापमान हमेशा बना होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। उसके बाद वर्षा भी अत्यधिक होनी चाहिए। ऐसा जगह जहाँ हमेशा 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होता रहे हमेशा, इस तरह का वर्षा वाला क्षेत्र होना चाहिए चाय की खेती के लिए। मिट्टी में अगर दोमट मिट्टी, चिकनी मिट्टी मिल है तो इसके लिए काफ़ी अच्छी होती है और इस मिट्टी को सीढ़ीदार खेत तैयार किया जाता है चाय की खेती के लिए, ताकि वर्षा हो, वर्षा तो चाहिए लेकिन पानी रुकना नहीं चाहिए। उसकी पत्तियों पर पानी की बौछार पड़े और पानी खेत से निकल जाए। ऐसी भूमि तैयार की जाती है चाय की खेती के लिए। मुख्य चाय मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, काली चाय, हरी चाय, गट्टी चाय। तो काली चाय भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, इंडोनेशिया आदि देशों में की जाती है। चलिए।
अब है कॉफ़ी। कॉफ़ी भारतीय भारतीय कॉफ़ी अपनी गुणवत्ता के लिए विश्वविख्यात है। हमारे देश में अरेबिका किस्म की कॉफ़ी पैदा की जाती है, जो आरंभ आरंभ में यमन से आई थी और यहाँ पर्याप्त मात्रा में इसकी खेती होने लगी, जो सबसे सुपर क्वालिटी की कॉफ़ी होती है। इस किस्म की कॉफ़ी की विश्व भर में मांग है। इसकी कृषि की शुरुआत बाबा बुदन की पहाड़ियों से हुई थी और आज भी इसकी खेती नीलगिरी की पहाड़ियों के आसपास कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु इन सभी राज्यों में की जाती है। और कॉफ़ी के सुपर क्वालिटी कॉफ़ी के उत्पादन के लिए भारत जो है विश्व में विख्यात है। उसकी कौन सी क्वालिटी है सबसे अच्छी? तो अरेबिका की क्वालिटी। और इसकी शुरुआत कहाँ हुई थी? तो कर्नाटक में ये पहाड़ी है बाबा बुदन की पहाड़ी, वहीं से इसकी शुरुआत हुई थी। और अभी भी नीलगिरी की पहाड़ियों के आसपास जो भारत के दक्षिणी छोर पर केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु ये स्थित है, वहाँ की जाती है। नीलगिरी की पहाड़ियाँ जो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट के बीच में स्थित है, वहाँ इसकी खेती पर्याप्त मात्रा में की जाती है। अब हम लोग बागवानी फ़सलें पढ़ेंगे। सन 2016 में भारत विश्व में फलों एवं सब्जियों के उत्पादन में चीन के बाद दूसरा स्थान था। भारत उष्ण और शीतोष्ण कटिबंधीय दोनों ही प्रकार के फलों का उत्पादक है। भारतीय फलों में जिनमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और पश्चिमी बंगाल के आम, नागपुर और चेरापूंजी मेघालय के संतरे, केरल और मिजोरम, महाराष्ट्र और तमिलनाडु के केले, उत्तर प्रदेश और बिहार की लीची, मेघालय के अनानास, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र के अंगूर तथा हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के सेब, नाशपाती, खुबानी, अखरोट, ये सभी विश्व में इसकी बहुत अधिक मांग है। ये सभी बागवानी फ़सलें हैं। तो इन अन्य फ़सलों के अलावे जो अभी हम लोग पिछले पेज में पढ़े, चाय की खेती, कॉफ़ी की खेती, उसके बाद अखाद्य फ़सलें, नकदी फ़सलें, तिलहनी, दलहनी, इन सभी फ़सलों के अलावे बागवानी फ़सलों के लिए भी भारत जो है वो बहुत आगे है इसकी खेती में। 2016 में भारत का विश्व में फलों और सब्जियों के उत्पादन में चीन के बाद ये दूसरा स्थान था। और यहाँ हर तरह के फल उगाए जाते, उपजाए जाते हैं। इन सभी फलों की खेती बागवानी लगाई जाती है और फल उपजाए जाते हैं। तो भारतीय फलों में जिसमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल, ये सभी आम के लिए प्रसिद्ध हैं। अभी तो हमारे बिहार में भी आम के अच्छे से अच्छी क्वालिटी की खेती की जा रही है। आम के बागवान, बगान खूब सारा लगाए जा रहे हैं। आम, लीची, अनार, अमरूद, इन सब की खेती भी यहाँ हो रही है। इसके साथ केले की भी खेती पर्याप्त मात्रा में हो रही है। तो ये तो केले के लिए, आम के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन इधर भी इसकी खेती शुरू हो गई है, बागवानी लगाना। नागपुर और चेरापूंजी मेघालय में ये संतरे के लिए विख्यात है, यहाँ संतरे की खेती होती है। केरल, मिजोरम, महाराष्ट्र और तमिलनाडु केले के लिए प्रसिद्ध हैं। उसके बाद उत्तर प्रदेश और बिहार लीची के लिए प्रसिद्ध है। पूरे विश्व भारत में सप्लाई लीची का होता है, उसके बाद विश्व में भी जाता है। मेघालय अनानास के लिए, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र अंगूर के लिए प्रसिद्ध हैं। हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर सेब, नाशपाती, खुबानी, अखरोट, ड्राई फ्रूट के लिए प्रसिद्ध हैं। तो इन सभी फलों की खेती भी हमारे देश में की जाती है। देखिए यहाँ अखरोट, सेब और अनार की खेती दिखाई गई है, जो जम्मू कश्मीर, हिमाचल साइड में होता है। भारत का मटर, फूल गोभी, प्याज, बंद गोभी, टमाटर, बैगन और आलू उत्पादन में प्रमुख स्थान है। अब यहाँ दिया है जो मलबरी के पेड़ पर हरी पत्ती हो, यहाँ रेशम कीड़े के बारे में, रेशम कीट के बारे में कैसे हम लोग रेशम का उत्पादन करते हैं। जो मलबरी के पेड़ की हरी पत्तियाँ पर पलता है रेशम उत्पादन के लिए रेशम कीड़ों का पालन रेशम उत्पादन कहलाता है। तो यहाँ रेशम का उत्पादन जो हम लोग करते हैं उसके बारे में बताया है फिगर में। ऊपर अखरोट, सेब और अनार की का दिया है और नीचे टमाटर, फूल गोभी, बंद गोभी की खेती जो उत्तर भारत में अधिकतर ज़्यादातर होती है, ऐसे तो पूरे देश में किया जाता है, इसके बारे में बताया गया है। अखाद्य फसलें, रबड़। रबड़ भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल है, परंतु विशेष परिस्थितियों में उष्ण और उपोष्ण क्षेत्र में भी उगाई जाती है। इसको 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान वाली नम और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है।
रबड़ एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है जो उद्योगों में प्रयुक्त होता है। इसे मुख्य रूप से केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और मेघालय में गारो पहाड़ियाँ में की जाती है। अखाद्य फ़सलें किसको कहते हैं? इसके पहले भी हम लोग पढ़े थे खाद्य और अखाद्य फ़सलें। अखाद्य फ़सलें वो फ़सलें हैं जिसका प्रयोग हम लोग खाने के रूप में नहीं करते हैं। इसका प्रयोग हम लोग उद्योगों में कच्चा माल के रूप में या नकदी फ़सल के रूप में, व्यापार, व्यापारिक फ़सल के रूप में इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। तो रबड़ जो है, कहाँ उगाया जाता है? तो रबड़ मुख्य रूप से तो भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फ़सल है, परंतु विशेष परिस्थिति में ये उष्ण और उपोष्ण दोनों क्षेत्र में किया जाता है। जहाँ 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा हो 25 डिग्री से सेल्सियस इसका तापमान होना चाहिए हमेशा, और नम और आर्द्र जलवायु यहाँ होनी चाहिए तो उस जगह पे रबड़ की खेती होती है। रबड़ एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है किसके लिए? उद्योगों के लिए। उद्योग में इसका क्या काम होता है? तो टायर ट्यूब बनाने में, सीट कवर बनाने में, गाड़ी के चक्के बनाने में, और भी जूते चप्पल, बहुत से ऐसे काम हैं जिसमें रबड़ का प्रयोग किया जाता है। तो ये कच्चे माल के रूप में उद्योगों में चला जाता है। इसके मुख्य उत्पादक राज्य हैं केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और मेघालय में गारो पहाड़िया के आसपास रबड़ की खेती की जाती है। क्रियाकलाप, उन वस्तुओं की सूची बनाइए जो रबड़ से बनाई जाती है और इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। इतना आप लोग खुद कर लीजिएगा। अब रेशेदार फ़सलें, रेशेदार फ़सलें में क्या क्या आता है? कपास, जूट, सन और प्राकृतिक रेशम भारत में उगाई जाने वाली चार मुख्य रेशेदार फ़सलें हैं। इसमें से पहली तीन मिट्टी में फ़सल उगाने से प्राप्त होती है और चौथा रेशम जो है वो कीड़े से, कीड़े के कोकून से प्राप्त किया जाता है, लेकिन ये भी रेशेदार फ़सल हैं। कपास की खेती मुख्य रूप से काली मिट्टी में की जाती है। इसके लिए महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश का क्षेत्र, ये सभी जहाँ जहाँ काली मिट्टी होगी वो कपास की खेती के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। जूट और सन की खेती तो ऐसे क्षेत्र में की जाती है जहाँ गर्मी के साथ साथ पर्याप्त वर्षा हो, पानी की अधिकता हो, ऐसे जगह में की जाती है। बिहार में, पश्चिम बंगाल, ये सब में बहुत ज़्यादा कपास और जूट की, जूट और सन की खेती की जाती है।
रेशेदार फसलों के अंतर्गत सबसे पहले हम लोग कपास को पढ़ते हैं। भारत को कपास के पौधे का मूल स्थान माना जाता है। सूती कपड़ा उद्योग में कपास का एक मुख्य कच्चा माल है। कपास उत्पादन में भारत का विश्व में चीन के बाद दूसरा स्थान है। 2016 में दक्कन पठार के शुष्कतर भागों में काली मिट्टी कपास उत्पादन के लिए उपयुक्त मानी जाती है। इस फसल को उगाने के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा या सिंचाई में 210 पाला रहित दिन और खिली धूप की आवश्यकता होती है। यह खरीफ की फसल है। इस तरह की भौगोलिक स्थिति में कपास की खेती की जाती है। सबसे पहले तो इसको काली मिट्टी चाहिए। कपास उत्पादन के लिए भारत प्राचीन समय से ही काफ़ी आगे है। 2016 के आंकड़ा के अनुसार चीन के बाद कपास उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है। यह काली मट्टी, मिट्टी में उगाई जाती है और दक्कन पठार के शुष्कतर भागों में जहाँ काली मिट्टी वाले क्षेत्र हैं वहाँ उगाई जाती है। इस फसल को उगाने के लिए अधिक तापमान चाहिए हमेशा उस क्षेत्र में है, क्योंकि वो क्षेत्र जो है वो समुद्र तटीय क्षेत्र है, वहाँ सर्दी नहीं पड़ती है, एक जैसा मौसम होता है। हल्की वर्षा चाहिए, हल्की वर्षा यहाँ होती है और पाला रहित दिन, शीत वहाँ नहीं पड़ता है, खिली धूप हमेशा होती है, इसलिए उस क्षेत्र में कपास की खेती अधिक मात्रा में की जाती है। ये खरीफ की फसल है और इसका जो माल तैयार होता है कच्चा माल के रूप में उद्योगों में प्रयोग किया जाता है। किस उद्योग में? तो सूती वस्त्र उद्योग के लिए कपास सबसे महत्वपूर्ण।